पहला रिपोर्ट कार्ड का हिस्सा जो है वो नरेंद्र मोदी की यू-टर्न सरकार, उसके बारे में चर्चा करेंगे। यू-टर्न सरकार पिछले 100 दिन से चल रही है और यू-टर्न करने को मजबूर इस देश के लोकतंत्र ने किया है, इस देश के विपक्ष ने किया है, इस देश के लोगों ने किया है। अहंकार अब नहीं चलेगा और यू-टर्न सरकार को करना पड़ेगा। अगर आपका कोई गलत नतीजा देश के लोगों को कुप्रभावित करता है तो वो कानून नहीं बनेगा और आपको लगातार उस पर यू-टर्न कराकर ही हम दम लेंगे। लेटरल एंट्री, जिसमें कि आरक्षण को ताक पर रखा गया और उसके बाद लेटरल एंट्री का प्रबंध किया गया, हमने आवाज उठाई, लोगों में आक्रोश हुआ, लेटरल एंट्री पे यू-टर्न हुआ। कहते थे ब्रॉडकास्ट बिल लाएंगे, जो स्वतंत्र पत्रकार हैं, जो कठिन सवाल कुछ पूछते हैं, जो आईना दिखाते हैं, उनका मुंह बंद करने की, उनकी आवाज को दबाने की कोशिश होगी। इतना प्रतिकार हुआ उस पर, इतना विरोध हुआ कि उस बिल पर भी यू-टर्न करना पड़ा। फिर बोला वक्फ बोर्ड बिल लाएंगे। यह कुछ नहीं था, यह सिर्फ पोलराइजेशन का, तुष्टिकरण का एक माध्यम था। और असलियत यह है कि समूचे विपक्ष ने खड़े होकर इस देश के लोगों ने आपको मजबूर किया, आपको उसको जेपीसी भेजना पड़ा। यह पहला कानून है जो 2019 के बाद आपने जेपीसी भेजा। आपने मिडिल क्लास पर इंडेक्सेशन लादने की कोशिश करी, एलटीसीजी टैक्स लादने की कोशिश करी, मिडिल क्लास का आक्रोश देखकर, विपक्ष का की पहल देखकर आपको इंडेक्सेशन वापस लेना पड़ा। आप बड़ी-बड़ी बातें करते थे, NPS बहुत अच्छा है, ओपीएस खराब है, NPS से बड़ा कुछ है ही नहीं, और NPS को भी वापस लेकर आपको एक UPS लाना पड़ा। तो मैं क्यों ना कहूं कि 100 दिन जो है वो लगातार यू-टर्न का प्रतीक है।